दोस्तों, इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आप सभी को बताया था कि YouTube की तरफ से एक handle का फीचर लाया जा रहा है, जिसमें कि जिस तरीके से अभी Twitter को आप यूज करते हो, handle का यूज जिस तरीके से Twitter पर होता है, उसी तरीके से अब YouTube पर भी कम्युनिकेशन किया जा सकेगा। handle का जो फीचर है उसके माध्यम से आप सभी के चैनल को सर्च किया जा सकेगा और आप सभी का जो handle है वो यूआरएल में आप यूज करके डायरेक्टली अपने पेज पर भी जा सकते हो। इसी के साथ में अगर आप कमेंट के सेक्शन में किसी के साथ में कम्युनिकेशन करना चाहते हो तो डेडिकेटेड उसका जो handle है यूज करके उसके साथ में आप कम्युनिकेशन कर सकते हो। तो ये जो फीचर है आज की डेट में YouTube ने इसको अलाउ कर दिया है, अभी ये लॉन्च हो चुका है। इसको आप अपने YouTube channel पर इनेबल कर सकते हो। जैसे कि आप देखोगे कि अभी मैंने इसको इनेबल कर रखा है, हमारा जो मेन चैनल है SarkariDNA, उस पर हमने जो handle है वो मैंने क्लेम कर लिया है। यहाँ पर आप देखोगे लिखा हुआ hi there your handle is reserved. तो यहाँ पर मेरा जो handle है जो मैंने अभी क्लेम किया है, आप यहाँ पर देखोगे मेरे चैनल के नेम से ही मिल गया है। और ये जो handle है अब हम किसी के साथ में अगर कम्युनिकेशन करेंगे, आप सभी के साथ में चैट करेंगे तो वहां पर आप सभी को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर इसमें मैंने handle को क्लेम कर रखा है, तो इसलिए यहाँ पर चेंज का केवल ऑप्शन दिया जा रहा है। आप देखोगे मैंने क्लेम कर रखा है, तो यहाँ पर जो मैंने handle क्लेम किया है उसी को यूज करके यहाँ पर देखोगे YouTube ने एक यूआरएल भी क्रिएट कर दिया है youtube डॉट कॉम स्लैश, और आप सभी का जो भी handle होगा यहाँ पर आप देखोगे उसको यूज करके यहाँ पर एक आप सभी का चैनल का यूआरएल भी मिल चुका है। तो आज की डेट में handle बहुत ही इंपॉर्टेंट हो चुका है। अगर आप सभी का YouTube channel है और आपको अपने नेम का, चैनल के नेम का handle नहीं मिल पाता है तो उस चैनल नेम को रखने का कोई भी फायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि आप खुद सोचो कि जो भी आप चैनल बनाओगे ऑडियंस जब उसके थ्रू आप यूज थ्रू हो जाएगी तो यहां पर आप देखोगे कि चैनल नेम अगर आप सभी का जो है वो सर्च करना चाहेगी तो इस तरीके से वो सर्च करेगी और वहां पर आप सभी का जो है handle अगर फाउंड नहीं होता है, कोई भी दूसरा अगर उस नेम से क्रिएट कर रखा है तो आप सभी को काफी मुश्किलें आएंगी उस चैनल को ग्रो करने के लिए। यहां पर handle का जो फीचर है इसको यूज करके एक यूनिक प्रेजेंस बनाई जा रही है YouTube पर आप सभी की। तो यहां पर नीचे की तरफ आप देखोगे तो बताया भी गया है कि कहां कहां पर YouTube जो है इस handle के फीचर को इनेबल करने वाला है। जैसे कि आप देखोगे सर्च में handle के थ्रू किसी भी चैनल को सर्च किया जा सकेगा। इसी के साथ आप देखोगे इसी शॉर्ट के फीड में भी यहाँ पर handle शो होगा और इसी के साथ में ये जो नोटिफिकेशन है उसी के माध्यम से सेंड किए जाएंगे। और किसी के साथ में अगर आप कोलैब करते हो तो उसका जो handle होगा आप यहाँ पर अपने जो वीडियो बनाओगे उसका जो है टाइटल होता है उसके अंदर भी आप डाल सकोगे। और नीचे की तरफ आप देखोगे तो यहाँ पर आप सभी का जो handle होगा वो यहाँ पर आपके होम पेज पर शो होने वाला है, जहां पर आप सभी का प्रोफाइल पिक्चर होता है, चैनल का नेम होता है उसके नीचे। इसी के साथ में आपके चैनल पेज पर जब कोई लैंड होगा तो यहाँ पर भी देखोगे कि handle आप सभी का शो हो रहा है। और कमेंट में तो आप देख ही सकते हो कि कमेंट में भी handle का किस तरीके से यूज होगा। किसी के साथ में अगर आपको चैट करना है तो आप डायरेक्टली उसका जो handle है यूज करके कमेंट में डेडिकेटेड उससे आप कम्युनिकेशन कर सकते हो। तो इस तरीके से handle का यहाँ पर इस्तेमाल होने वाला है। अब आपको क्लेम कैसे करना है, तो यहाँ पर इस अकाउंट में handle मैंने पहले से ही क्रिएट कर रखा है, तो इसलिए आप सभी को यहाँ पर handle शो हो रहा है। यहाँ पर चेंज handle का ऑप्शन दिया जा रहा है। तो जैसे ही रात को मुझे मेल मिला कि ये जो है फीचर आ चुका है, मैंने इमीडिएट जाकर के अपना जो है चैनल है उसके नाम से handle रिजर्व कर लिया था। अब आप सभी को कैसे चेंज करना है उसके लिए भी बता देता हूँ कैसे रिजर्व करना है। तो जैसे यहाँ पर स्टार्टअप मित्रा हमारा एक चैनल है, उसका handle यहाँ पर हम क्लेम करते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे इसका जो इंटरफेस है कुछ इस तरीके का आता है, जिसमें कि यहाँ पर देखोगे startup Mitra it's time to choose your handle. अब यहाँ पर ये जो चूज handle का ऑप्शन दिया गया है, इसका जो लिंक है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप इस टैब पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप सभी को handle को चूज करने का ऑप्शन शो हो जाएगा। तो चलिए हम इस पे क्लिक करते हैं। अब जैसे मैंने क्लिक किया है तो आप यहाँ पर देखोगे कि handle को चूज करने के लिए यहाँ पर कुछ सजेशन भी दिया जा रहा है कि इस तरीके का handle रख सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ नंबर्स भी दिए गए हैं, लेकिन हम नंबर्स नहीं रखना चाहते हैं। जिस नेम से हमारा चैनल है सेम हम वही रखना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर नंबर्स शो हो रहे हैं। अब हुआ यह है कि रात को ये जो चैनल है इसका हम handle क्लेम करना भूल गए थे, जिसमें कि किसी ने पहले से ही इसको रिजर्व कर लिया है। बाकी हमारे तीन जो चैनल हैं उनका मैंने handle इमीडिएट बुक कर लिया था, लेकिन ये मुझसे छूट गया। अब यहाँ पर आप देखोगे कि किसी ने पहले से ही क्लेम कर रखा है। अगर मैं इसको हटा करके स्टार्टअप मित्रा मैंने जैसे ही रखा है तो यहाँ पर आपको मैं अगर दिखाऊं तो यहाँ पर आप देखोगे कि ये जो handle है यहाँ पर अवेलेबल नहीं बताया जा रहा है। यहाँ पर this handle is taken ऐसा मैसेज शो हो रहा है। यहाँ पर कुछ सजेशन दिया जा रहा है कि इस तरीके का आप handle अभी रख सकते हो, कुछ नंबर्स को मिक्स कर सकते हो। तो यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम है किस लिए आई, क्योंकि भाई मैंने लापरवाही की, मैंने इसका handle क्लेम नहीं किया था और किसी दूसरे व्यक्ति ने handle क्लेम कर लिया है। तो इस केस में अब मैं क्या कर सकता हूं, अगर मुझे इस ब्रांड को आगे तक लेकर के जाना है, एक बड़े लेवल पे लेके जाना है, तो हमें अपने चैनल का जो नेम है उसको चेंज करना होगा। तो इस तरीके की परेशानी आप सभी के पास में ना आए, इसलिए इमीडिएट जाकर के आप अपने handle को क्लेम कर लें। बाकी मैं दिखा देता हूं फोन से मैंने कैसे क्लेम किया था, मैंने रात को रिकॉर्डिंग कर ली थी। तो यहाँ पर आप देखोगे मुझे कल रात को देखोगे ग्यारह छब्बीस पे ईमेल आया था और इमीडिएट मैंने जा करके उसको क्लेम किया है handle को। तो कैसे जो है क्लेम किया है, चलिए इसी के ऑप्शन पे मैंने क्लिक किया था, चूज handle के ऑप्शन पे। ये YouTube की तरफ से मेल है, मैंने चेक कर लिया कहीं कोई स्कैमर तो नहीं है जो <laughs> YouTube channel को हैंग करना चाहे, तो इसलिए मैंने कहा आइडेंटिटी को पहले वेरीफाई कर लेते हैं। तो ठीक है, जैसे मैंने लिंक पे क्लिक किया था तो ये पेज हमारे सामने आया था, जो कि मैंने अभी लिंक दिए रखा है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और यहाँ पर लिंक पे मैंने क्लिक किया तो मुझे ओपन ऐप करने के लिए बोला गया, तो मैंने ओपन किया। देन जो है हम सबसे पहले अपने ब्लॉग चैनल पे पहुंचे। अब यहाँ पर जैसे कि आप देखोगे चूज handle के ऑप्शन पे मैंने क्लिक किया और मेरा जो चैनल का नेम था आप देखोगे सेम यहाँ पर ऑटोमेटिक आ गया था, कुछ भी इसमें हमें करेक्शन करने की जरूरत नहीं की। और जैसे मैंने इसको सबमिट किया, आप यहाँ पर देखोगे कि मेरा जो handle है यहाँ पर सक्सेसफुली क्लेम हो चुका है और ये जो मेरा handle है अब मेन यूआरएल भी चैनल का बन चुका है। अब इसी के माध्यम से हम आगे फ्यूचर में कम्युनिकेशन कर सकते हैं। तो बेसिकली कहने का मतलब ये है कि इमीडिएट जा करके आप भी अपने handle को क्लेम कर लें। मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को लिंक दे रखा है जिससे कि किस तरीके से क्लेम करना है आप सभी को मैंने पूरी डिटेल बता रखी है। तो आशा करता हूं आज का जो वीडियो है आप सभी को काफी पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने Friends और फैमिली में शेयर करिएगा। आप सभी के मन में कोई भी सवाल है, किसी भी तरीके का सुझाव है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा और ये जो वीडियो है अपने और भी Friends में शेयर करिएगा। हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।